डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है, Ch 10, और इस चैप्टर का नाम है व्यायाम। तो व्यायाम का मतलब होता है एक्सरसाइज, जिसको हम लोग कसरत भी बोलते हैं। तो ये हमारे लाइफ में बहुत ही एक ज़रूरी पार्ट है जो सभी मनुष्य को करना चाहिए। सही समय पे खाना, सही समय पे सोना और शरीर में कोई ना कोई शारीरिक गतिविधि होती रहनी चाहिए, तभी हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा। तो इसी तरह का ये चैप्टर दिया हुआ है, तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। बच्चों, क्या तुम जानते हो कि मनुष्य के लिए सबसे उपयोगी और अनिवार्य साधन कौन सा है? ऐसा साधन जिसके बिना हमारा किसी भी प्रकार का कोई भी काम नहीं हो सकता। तो जहाँ यहाँ पे इस प्रकार का जो क्वेश्चन डाला हुआ है तो आपको समझ में आ ही गया होगा, ये शरीर के बारे में बोल रहा है। शायद तुमने अनुमान लगा लिया हो, हमारे लिए सर्वाधिक उपयोगी साधन है हमारा शरीर। शेष सब साधन हमारी तभी सहायता कर सकते हैं जबकि हमारा शरीर स्वस्थ हो। जिस आदमी का शरीर ही काम ना करता हो वह कोई भी कार्य नहीं कर सकता। तो हमारा सबसे बड़ा साधन है हमारा शरीर। अगर ये शरीर स्वस्थ नहीं रहा तो फिर हम किसी प्रकार का कोई भी कार्य नहीं कर सकते। किसी के पास बहुत धन है, बहुत ज्ञान है, लेकिन उसका शरीर कार्य नहीं करता तो फिर वो सारा चीज़ व्यर्थ है। मतलब बाकी जितनी भी चीज़ें हैं, अगर हमारे शरीर के अलावा जो भी बाहरी चीज़ें हैं, अगर हमारा शरीर सही नहीं है तो वो सारी चीज़ें हमारे लिए व्यर्थ हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। तो इसीलिए अपने शरीर को स्वस्थ रखना, ध्यान रखना उसके प्रति ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। यहाँ पे आगे दिया हुआ है, संस्कृत के प्रसिद्ध कवि कालिदास ने कहा है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। इसका अर्थ यहाँ पे बतलाया है कि संसार में कर्तव्य पालन करने के लिए पहला साधन शरीर ही है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ हमारे लिए हमारा बॉडी है, हमारा शरीर है। उसका ख्याल हमें रोज़ाना रखना है, उसके प्रति हमें सतर्क रहना है। अपने शरीर को हम एक मशीन मान सकते हैं। तुम यह तो जानते ही हो कि केवल मशीन के होने से ही कोई काम नहीं हो जाता। यह आवश्यक है कि मशीन अच्छी हालत में हो और हमें पता हो कि उससे कैसा काम लेना है। शरीर के बारे में भी यह बात कही जा सकती है। तो यहाँ पे जैसे कि बतला रहा है कि हमारा शरीर एक मशीन है और हम लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि हमारा शरीर एक मशीन की तरह है और एक जटिल मशीन की तरह है। इसमें कई सारे अंग हैं, कई सारे सेल्स, सेल्स तो सबसे छोटा पार्ट हो गया, कई सारे ऊतक इसमें आते हैं, बहुत सारा चीज़ इसमें मिला हुआ है जो सदियों से लोग इसको स्टडी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कंप्लीट इसको नहीं कर पाए हैं। तो यहाँ पे शरीर के बारे में ये जानना जरूरी है कि कौन सा अंग किस कार्य के लिए उपयुक्त है, कैसे हम इसको स्वस्थ रख सकते हैं। स्वस्थ रखेंगे तभी सारा कार्य हम इससे कर पाएंगे। शरीर रूपी मशीन से अंत तक ठीक-ठाक काम लेने के लिए इसे प्रारंभ से ही स्वस्थ रखना आवश्यक है। एक बार अगर आप अपने शरीर को कमज़ोर कर लेते हैं तो उसको फिर से स्वस्थ करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा समय लगाना पड़ता है और फिर आपका समय बीतता जाता है। समय के साथ शरीर कमज़ोर भी होता जाता है। इसीलिए आप शुरू से ही किसी को भी शरीर को शुरू से ही उसका स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पे ये पिक्चर बना हुआ है, ये हार्ट का पिक्चर है जिसको हृदय कहा जाता है।
शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय है। यदि हम किसी मशीन को बहुत समय तक काम में न लें तो उसमें जंग लग जाता है। मशीन से काम लेते रहने और उसकी देखभाल करते रहने से ही वह ठीक हालत में रहती है। यही बात शरीर के साथ भी है। तो बिल्कुल सही बतलाया जा रहा है कि कोई भी मशीन अगर हम यूँ ही छोड़ दें, उसको काम में ना लाएं तो उसमें जंग लगने लगता है, वो ख़राब होने लगता है, रखे रखे वो जाम हो जाता है। तो उसी तरह से हमारा शरीर है, अगर हम इसको जितना एक्टिविटी चाहिए अगर वो नहीं देते हैं तो फिर हमारा शरीर भी बीमार होने लगेगा, कई तरह की समस्याएं उत्पन्न होने लगेगी। तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि समय समय पे इसका देखभाल किया जाए, तभी हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा। हमारे शरीर की मशीन बहुत ही पेचीदा है, इसमें विभिन्न प्रकार के कल पुर्जे लगे हुए हैं। हमारा हृदय एक पंप है जो बिना हमारी जानकारी के हमारे खून को दिन रात सारे शरीर में प्रवाहित करता रहता है। तो यही है, ये हमारा दिल है, हार्ट है, और इसका वर्क है एक पंप की तरह है जो लगातार ये काम करते रहता है, कभी भी रुकता नहीं। अगर रुक गया तो फिर उस आदमी की मृत्यु हो जाएगी। तो फिर ये रुकता नहीं है और दिन रात वर्क करते रहता है, खून को प्रवाहित करते रहता है, ब्लड को ये साफ करता है और पूरे शरीर में फैलाता है। ये इसका कार्य है। हमारे फेफड़े निरंतर सांस लेने और छोड़ने की क्रिया करते रहते हैं। शरीर के अन्य अंग भी इसी प्रकार अपना अपना कार्य करते रहते हैं और हमें पता भी नहीं चलता। तो हमारे शरीर में कई सारे ऐसे अंग हैं जो स्वतः कार्य करते हैं अपने आप, हमें उसे कुछ बतलाने की आवश्यकता नहीं है और वह लगातार दिन रात काम करते रहते हैं। पर शरीर के बहुत से अंग ऐसे हैं जो तभी काम करते हैं जब हम उनसे काम लेते हैं। इन अंगों की गति मांसपेशियों के द्वारा होती है। इन्हें हम अपनी इच्छा अनुसार सिकोड़ या फैला सकते हैं। अपनी उंगलियों या बाँह को मोड़कर तुम यह बात स्पष्ट देख सकते हो। चलना, दौड़ना, झुकना, उठना, मुड़ना, खाना, बोलना आदि अनेक क्रियाएं ऐसी मांसपेशियों द्वारा की जाती है जो हमारी इच्छा द्वारा नियंत्रित होती है। तो हमारे शरीर में जितने भी लगभग आंतरिक अंग जो है, जो बॉडी के अंदर हैं, वो सारे अंग स्वतः काम करते हैं। और जो बाहरी अंग जैसे हाथ, आँख, कान, मुंह, ये सब जो हम देखते हैं, तो ये सारे जो है हमारी इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं। हम हाथ से कुछ उठाना चाहे, कुछ पकड़ना चाहें, तो फिर हम अपने हाथ को अपने इच्छा अनुसार आगे बढ़ाते हैं, पकड़ते हैं। इस तरह से वो कार्य करता है। चलने के लिए हम अपने पैरों को जब हम चाहते हैं तब चलते हैं, जब हम चाहते हैं रुकना तो रुक जाते हैं। इस तरह से ये कई सारे अंग जो है जो इच्छा अनुसार कार्य करते हैं, इस पर हमारा नियंत्रण रहता है। हमारे शरीर में अनेक मांसपेशियां हैं। इनमें आँखों को घुमाने वाली छोटी मांसपेशियों से लेकर जांघों की बड़ी मांसपेशियां तक सम्मिलित हैं। ये मांसपेशियां तभी तक सशक्त और समर्थ बनी रहती है जब तक इनसे काम लिया जाता रहता है। दिन भर परिश्रम करने वाले मजदूरों और किसानों के अधिकतर अंगों का व्यायाम उनके काम करते समय ही होता हो जाता है।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे शरीर का व्यायाम रोज़ाना होता रहे और व्यायाम वैसे लोग जो मजदूर लोग हैं, किसान लोग हैं, तो उन लोगों को विशेष व्यायाम करने की आवश्यकता नहीं पड़ता, क्योंकि उन लोग इतना कार्य ही करते हैं कि उसका शरीर थक जाता है और सारे जो अंग है उसका सबका व्यायाम हो जाता है। हमारे शरीर में अनेक प्रकार की मांसपेशियां हैं। यहाँ पे जैसे कि बतलाया गया है कि आँखों में सबसे छोटी मांसपेशी होता है और सबसे बड़ी मांसपेशी जो होता है जांघों में होता है। तो ये सारे मांसपेशियाँ, ये सभी मांसपेशियाँ अपने सामान्य स्थिति में सशक्त तभी बने रहेंगे जब इनसे कार्य लिया जाएगा, कुछ भी काम जो इनका काम है वो काम लिया जाएगा। अगर ये इन्हें वर्कलेस छोड़ दिया जाए तो फिर ये धीरे-धीरे वर्कलेस हो जाएंगे, कार्य नहीं करने लगेंगे। इस तरह से ये ज़रूरी है कि सभी अंगों का अपना अपना जो कार्य है उसे करने दिया जाए। जो लोग बैठकर काम करते हैं अथवा अधिकांश समय पढ़ने लिखने में बिताते हैं, उनके शरीर की मांसपेशियां निष्क्रिय बनी रहती है। व्यायाम के द्वारा इन सभी मांसपेशियों में रक्त का प्रवाह बढ़ता है। यही कारण है कि प्रतिदिन नियमपूर्वक व्यायाम करना बहुत आवश्यक है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका ऐसा कार्य होता है जिसमें शारीरिक एक्टिविटी बहुत कम होता है, तो वैसी स्थिति में उसका जो मांसपेशियाँ होता है वो ढीली हो जाती है, निष्क्रिय हो जाती है और उसे कोई ताकत वाला काम जो है, जो बड़ा काम, भारी काम रहता है, उसको करने में उसका मन नहीं लगेगा, वो कर भी नहीं पाएगा। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि रोज़ाना व्यायाम एक नियम पूर्वक करे, जिससे कि उसका शरीर स्वस्थ बना रहे। व्यायाम अनेक प्रकार के हो सकते हैं। खेलकूद, दंड बैठक, कुश्ती, जिम्नास्टिक, दौड़ना, तैरना आदि अनेक प्रकार के व्यायाम हैं। इन्हें प्रत्येक व्यक्ति अपनी अवस्था, आवश्यकता और रुचि के अनुसार कर सकता है। यद्यपि विद्यालय में भी विद्यार्थियों को व्यायाम करवाया जाता है, पर यह व्यायाम पर्याप्त नहीं होता। घर पर भी कुछ व्यायाम करना चाहिए। तो विद्यालय में जो करवाया जाता है वो आ, मात्रा में कम होता है, ज़्यादा नहीं करवाया जाता है, क्योंकि बच्चे तो वहाँ खाना वाना खा कर जाते हैं, जिससे ज़्यादा एक्सरसाइज वहाँ नहीं कर सकते। और अलग-अलग प्रकार के एक्सरसाइज होता है, जैसे कि यहाँ पे खेलकूद हो गया, खेलने, दौड़ने, फुटबॉल खेलना, क्रिकेट खेलना, ये सारी चीज़ों से भी शरीर का व्यायाम हो जाता है। उसके बाद अलग-अलग तरह का खेल है, उसको आप अपना सकते हैं। किसी को दौड़ना पसंद है, किसी को तैरना पसंद है, तो अपने इच्छा अनुसार, अपने इंटरेस्ट के अनुसार आप किसी को चुन सकते हैं और उसको ज़्यादा कर सकते हैं। क्योंकि अगर जिसे दौड़ना पसंद नहीं है और उसको दौड़ने के लिए कहा जाए तो हो सकता है उसे वो करने में असमर्थ होगा, अच्छा नहीं लगेगा उसे। अगर उसको तैरना पसंद है, उसको तैरने के लिए कहा जाए तो फिर वो ज़्यादा समय तैरने में बिता सकता है, इससे ज़्यादा उसको व्यायाम होगा। इस तरह से जिसको जिस चीज़ में इंटरेस्ट है उसको ज़्यादा करने से उसका व्यायाम कंप्लीट होता है। जैसा कि यहाँ पे बतलाया गया है, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है, ये बच्चा यहाँ पे तैर रहा है, तो जिसको तैरना पसंद है उसे तैराकी करना चाहिए। और कई बार तो तैराकी करते हुए बच्चे अपने तैरने की क्रिया जो है, मतलब तैराकी को ही अपना करियर बना लेते हैं, वो तैराकी वाला खिलाड़ी बन जाते हैं। किशोरावस्था में खेलकूद, जिम्नास्टिक, आसन, दौड़ना और तैरना अच्छे व्यायाम हैं।
किशोरों को किसी न किसी सामूहिक खेल में भी अवश्य भाग लेना चाहिए, क्योंकि खेल कूद में ही दौड़ने से लगभग लगभग सारा व्यायाम शरीर में हो जाता है। इससे न केवल शरीर फुर्तीला और सशक्त बनता है, अपितु सहयोग की भावना का भी विकास होता है। विद्यालयों में खिलाए जाने वाले विभिन्न खेलों, football, hockey, cricket, kabaddi, kho kho आदि में उत्साहपूर्वक भाग लेना चाहिए। कई बार बच्चे ऐसे होते हैं, कुछ बच्चे जो लेजी टाइप के होते हैं, उन बच्चों को अगर खेलने के लिए भी कहा जाए तो वो खेलते नहीं हैं, अलग जो है समय बिताते हैं बैठकर बातचीत करके इस तरह का। तो खेल में स्टूडेंट्स को ज़रूर भाग लेना चाहिए। इससे कई तरह के फ़ायदे होते हैं, जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया है सहयोग करने की भावना, उसमें एक टीम होता है, टीम जब बनता है तो हम एक दूसरे को मदद करते हैं, तो ये भावना आगे चल के उसके लिए और ज़्यादा उपयोगी होता है। तो स्टूडेंट के लिए बहुत सारे खेल जहाँ यहाँ पे जो लिखा हुआ है फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट, जो मतलब जिसको पसंद है उस खेल को अवश्य खेलना चाहिए। इससे उसका शारीरिक व्यायाम हो जाता है। हो सकता है कि स्पेशली कोई व्यायाम ना करे, लेकिन अगर खेल खेलता है, दौड़ कर खेलता है, आउटडोर खेल जितना भी खेलता है, तो उसको उससे व्यायाम हो जाएगा। विद्यालयों में योगाभ्यास, ड्रिल, पीटी आदि सामूहिक व्यायाम भी कराए जाते हैं। इनसे न केवल स्वास्थ्य बनता है अपितु अनुशासन से कार्य करना भी आता है। बालक बालिकाओं के लिए दौड़ लगाना एक बहुत ही उपयोगी व्यायाम है। इससे शरीर के निचले और मध्य भाग की मांसपेशियां मजबूत बन जाती हैं। तो विद्यालयों में कई प्रकार के एक्सरसाइज करवाए जाते हैं और ये सामूहिक एक्सरसाइज होते हैं। इनसे बच्चों में एक अनुशासन आता है, एक साथ चलने का, एक साथ करने का। इस तरह से जब हम लोग सैनिक को देखते हैं तो उन लोग एक साथ चलते हैं, बिल्कुल भी कोई इधर उधर नहीं होता है और उन लोगों का कदम से कदम मिलाकर चलते हैं। वही चीज़ जो है अनुशासन एक स्टूडेंट में वो तुरंत नहीं होता है, उसको बहुत सीखना पड़ता है। बहुत सारा ट्रेनिंग के बाद हमारी जो है आर्मी फोर्स जो होते हैं उन लोग इस तरह का बहुत ट्रेनिंग के बाद उस तरह से वो कर पाते हैं। तो स्टूडेंट भी अगर इस तरह के विद्यालयों में जो पीटी करवाया जाता है वो करे तो उनमें भी अनुशासन की भावना आएगी और अनुशासन वो सीखेंगे। दौड़ना स्टूडेंट के लिए बहुत ही उपयोगी व्यायाम है। जैसे कि बतलाते हैं कि दौड़ से लगभग लगभग सारा व्यायाम हो जाता है और हमारी मांसपेशियां काफ़ी मजबूत होती है निचले भाग और मध्य भाग की। तो इसके अलावा और भी आसन वगैरह हम लोग कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया है। ये सबसे मुश्किल आसन है शीर्षासन, इसको बिना रिवाइज किए कोई भी नहीं कर सकता। तैरना भी एक श्रेष्ठ व्यायाम है। इससे मनोरंजन के साथ साथ शरीर के लगभग सभी अंगों की कसरत हो जाती है। जहाँ नदी, नहर, तालाब आदि की सुविधा प्राप्त है वहाँ बालक बालिकाओं को तैरना अवश्य सीखना चाहिए। किसी योग्य प्रशिक्षक की देख रेख में ही तैरना सीखना सुरक्षित रहता है। तो गाँव में अभी भी जो बच्चे होते हैं, मैं भी गांव में रह चुका हूं, तो बच्चे जब पानी ज़्यादा रहता है उस समय उन लोग तैरने के लिए खुद प्रयास करते हैं और कई बच्चे सीख जाते हैं। फिर दूसरे बच्चे जो छोटे बच्चे रहते हैं बड़े बच्चों को देखते हैं, फिर रोज़ाना वहाँ प्रैक्टिस करते हैं। वहाँ नहाने के लिए जब जाते हैं प्रैक्टिस डेली करते हैं और एक इंटरेस्ट रहता है बच्चों में, जिसकी वजह से वो जल्दी सीख जाते हैं। तो जो गांव में नहीं रहते हैं उन्हें ये मौका नहीं मिलेगा।
तो उसको स्विमिंग पूल में, शहर में अगर रहते हैं तो स्विमिंग पूल में जाना है, फिर वहाँ पे सीखना पड़ता है कि कैसे तैरा जाता है, प्रशिक्षक सिखाने वाला कोई रहता है उसको सिखाया जाता है कि इस तरह से तैरना है। तो किसी बड़े आदमी की देखरेख में ही सीखना चाहिए, अदरवाइज हो सकता है कि ज़्यादा पानी में आप वहाँ फंस सकते हैं, डूब सकते हैं, इससे आपको खतरा हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे दिया योगासन प्रत्येक अवस्था के व्यक्तियों के लिए उपयोगी है। इनसे न केवल शरीर के प्रत्येक अंग का व्यायाम होता है, अपितु तन और मन पर नियंत्रण प्राप्त हो जाता है। शीर्षासन, सर्वांगासन, हलासन, चक्रासन और मयूरासन आदि अनेक आसनों को सरलता से सीखा जा सकता है। तो यहाँ पे कई सारे योगासन के बारे में बतलाया जा रहा है। तो ये सभी उम्र के लोगों के लिए उपयुक्त है। तो जो इसमें ज़्यादा कठिन आसन होंगे तो ज़्यादा उम्र वाले लोग उसको नहीं करें, उससे उसको करने में दिक्कत होगा। लेकिन उसके अलावा ऐसे भी आसन हैं जो आसानी से ज़्यादा उम्र के लोग भी कर सकते हैं। तो जिसमें से शीर्षासन, स्वर्गासन है, ये सब थोड़े से मुश्किल योगासन है, इसको आसानी से नहीं किया जा सकता, इसको अभ्यास के द्वारा ही किया जा सकता है। तो ऐसे आसनों को करने से हमारा तन मन पे हमारा नियंत्रण रहता है और हमारे शरीर में एक स्फूर्ति बना हुआ रहता है और कोई भी कार्य को करने में हमारा मन लगता है। यहाँ पे योगासन के कई सारे पोज दिखाए गए हैं। इसको, इसमें से अगर आप आठ दस भी कर लेते हैं तो फिर आप बीमारियों से बच सकते हैं और आपका शरीर जो है हमेशा स्वस्थ ही रहेगा। व्यायाम सदा खुली हवा में करना चाहिए। व्यायाम करते समय रक्त के प्रवाह की गति तीव्र हो जाती है और हमारा श्वास तेज़ी से चलने लगता है। यही कारण है कि हमें अधिक ऑक्सीजन लेने के लिए स्वच्छ वायु की आवश्यकता होती है। जब हम व्यायाम करते हैं तो हम ज़्यादा तेज़ी से ऑक्सीजन लेने लगते हैं और अगर वैसी जगह बंद जगह है तो फिर वहाँ पे हमें शुद्ध वायु मिल नहीं सकेगा और जिससे हमें जितना लाभ होना चाहिए वो नहीं हो पाएगा। इसीलिए व्यायाम खुली जगह में करें ताकि हवा सांस लेने में, स्वच्छ सांस लेने में हमको किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। व्यायाम की मात्रा धीरे धीरे बढ़ानी चाहिए। एक साथ अधिक व्यायाम कर लेने से लाभ की बजाय हानि होने की संभावना अधिक होती है। थकावट प्रतीत होने पर व्यायाम छोड़ देना चाहिए। व्यायाम सदा नियमपूर्वक करना चाहिए। भोजन के एकदम पहले या एकदम बाद व्यायाम नहीं करना चाहिए। पेट भारी होने की अवस्था में भी व्यायाम नहीं करना चाहिए। प्रातःकाल का समय व्यायाम के लिए सबसे अच्छा है। हमेशा ही बतलाया गया है कि सुबह का समय व्यायाम करने के लिए सबसे उपयुक्त होता है और अगर सुबह का समय नहीं मिल पाता है तो फिर आप कभी भी खाना खाते हैं तो खाना खाने के तुरंत बाद व्यायाम नहीं करना है। खाना खाने के कम से कम दो घंटे बाद व्यायाम करना ही अच्छा रहता है। और ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा समय के बाद व्यायाम किया जाए, खाना खाएं फिर बहुत पाँच घंटा छः घंटा बीत गया उसके बाद व्यायाम करें, ऐसा भी उपयुक्त उपयुक्त नहीं है। तो एक नियम पूर्वक व्यायाम करना ही उचित है और सबसे अच्छा सुबह का समय ही माना जाता है। इसीलिए ज़्यादा प्रयास हमें यही करना चाहिए कि सुबह के समय में ही व्यायाम किया जाए और व्यायाम करने की मात्रा जो है धीरे धीरे हमें बढ़ाना चाहिए। इस, इससे क्या होता है कि ये पता चलता है कि हमारे शरीर में स्टेमिना, उसका जो है एनर्जी बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। तो जब आप जितना व्यायाम कर रहे हैं, पहले जितना करते थे अब उससे ज़्यादा करने लगे हैं, तो इसका मतलब है कि आपके बॉडी में एनर्जी अब बढ़ रहा है। एक प्रसिद्ध कहावत है, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है।
व्यायाम के द्वारा हम अपने शरीर, मन और मस्तिष्क को स्वस्थ रख सकते हैं। व्यायाम से हमारा चित्त प्रफुल्लित रहता है तथा तन में स्फूर्ति बनी रहती है। इस प्रकार हम अपना जीवन को सुखी बनाते ही हैं, साथ में शक्तिशाली राष्ट्र के निर्माण में भी सहयोग देते हैं। एक प्रसिद्ध कहावत जैसे कि बतलाया गया यहाँ पे कि जो शरीर, जिसका शरीर स्वस्थ होगा उसी का मन मस्तिष्क स्वस्थ होगा और वही अपने लिए जब कुछ अच्छा सोचेगा तो फिर वो दूसरों की भी भलाई कर सकता है, दूसरों की भलाई करेगा, फिर देश की भलाई करेगा, राष्ट्र के लिए वो सहयोग करेगा, राष्ट्र को आगे बढ़ाने में सहयोग करेगा, देश को आगे बढ़ाने में वो मदद करेगा। जिसका मन मस्तिष्क स्वस्थ होगा, जो रोज़ाना व्यायाम करेगा तो उसका मन मस्तिष्क स्वस्थ होगा ही। और ऐसे लोग जो है, ऐसे ही लोग अपना जीवन सुखपूर्वक जी पाते हैं, अन्यथा ज़्यादातर लोग पूरी ज़िंदगी परेशान रहते हैं और एक दुख भरा जीवन व्यतीत करते हैं। तो यहाँ पे चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है जो हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्सन में दिया हुआ है, तो आप इसको पढ़कर एक बार ज़रूर याद कर लें। और यहाँ पे इसका मुख्य क्वेश्चन दिया हुआ है, मनुष्य के सबसे उपयोगी और अनिवार्य साधन क्या है। तो मैं जिस प्रकार से यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है उसी तरह से मैं आपको आंसर देते जाता हूँ। यह है क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है, मनुष्य का सबसे उपयोगी और अनिवार्य साधन उसका शरीर है। जिस व्यक्ति का शरीर ही काम ना करता हो वह कोई भी कार्य नहीं कर सकता। शरीर को एक मशीन क्यों माना जा सकता है? तो यहाँ पे इसका आंसर है, हमारे शरीर में मशीन की तरह काम करने वाले विभिन्न अंग होते हैं, इसलिए इसे एक मशीन माना जा सकता है। हमारे शरीर की मशीन में कौन-कौन से पुर्जे लगे हैं? हमारा शरीर एक बहुत ही पेचीदा मशीन है। इसमें हृदय पंप की तरह काम करता है, फेफड़े सांस लेने का काम करते हैं, पाचन तंत्र भोजन पचाते हैं, आंखें देखने, मुंह बोलने, नाक सूंघने, कान सुनने का काम करता है, हड्डियां, मांसपेशियां शरीर को एक सुडौल आकृति प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे शरीर में मांसपेशियों का क्या महत्व है, इन्हें निष्क्रिय होने से कैसे बचाया जा सकता है? हमारे शरीर के अंगों की गति मांसपेशियों के द्वारा होती है। हम अपनी इच्छा अनुसार इन्हें सिकोड़ या फैला सकते हैं। हम हमेशा इन मांसपेशियों से कार्य लेते रहें अथवा व्यायाम करते रहें, नहीं तो यह निष्क्रिय हो जाएगी। किशोरावस्था में शरीर को फुर्तीला और सशक्त कैसे बनाया जा सकता है? किशोरावस्था में खेलकूद, व्यायाम करके हम अपने शरीर को मजबूत, फुर्तीला और सशक्त कर सकते हैं। तैरने का क्या लाभ है, इसमें क्या सावधानी बरतनी चाहिए? तैरना एक श्रेष्ठ व्यायाम है। इससे मनोरंजन के साथ शरीर के सभी अंगों का व्यायाम हो जाता है। इससे हमारा शरीर मजबूत होता है। किसी योग्य प्रशिक्षक की देखरेख में ही तैरना सीखना सुरक्षित रहता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, योगासन हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी है? दो आसनों के नाम लिखो। योगासन प्रत्येक अवस्था में हमारे लिए उपयोगी है। इससे शरीर के प्रत्येक अंग मजबूत होते हैं। इससे तन और मन पर नियंत्रण प्राप्त हो जाता है। हलासन, चक्रासन, मयूरासन इत्यादि अनेकों आसन हैं। तो यहाँ पे दो आसनों के नाम लिखने के लिए कहा गया है, आप दो आसनों के ही नाम लिख सकते हैं। यहाँ पे तीन दे दिया गया है।
व्यायाम करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? पेट भारी होने की अवस्था में व्यायाम नहीं करना चाहिए। भोजन के एकदम पहले या एकदम बाद व्यायाम नहीं करना चाहिए। थकावट होने पर व्यायाम छोड़ देना चाहिए। प्रातःकाल का समय व्यायाम के लिए सबसे अच्छा होता है। व्यायाम करना हमारे लिए क्यों उपयोगी है? व्यायाम के द्वारा हम अपने शरीर, मन और मस्तिष्क को स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। इस प्रकार हम अपने जीवन को सुखी बना सकते हैं और राष्ट्र निर्माण में अपना सहयोग दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, जहाँ पे आशय स्पष्ट करने के लिए कहा गया है, उसमें दो क्वेश्चन है यहाँ पे। फर्स्ट में दिया हुआ है, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है, इसको स्पष्ट करना है। इसका आंसर है, स्वस्थ मस्तिष्क के लिए शरीर का स्वस्थ रहना अनिवार्य है। यदि शरीर स्वस्थ है तो तन मन में स्फूर्ति बनी रहती है। दूसरा नंबर में शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, मनुष्य को संसार में कर्तव्य पालन करने का सबसे प्रमुख साधन उसका शरीर ही है। शरीर से ही वह सभी कार्य करता है। तो आइए देखते हैं आगे क्या भरने वाला दिया हुआ है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो यहाँ पे क नंबर में हम अपने शरीर को एक मशीन मान सकते हैं। फर्स्ट में हो जाएगा मशीन, आपको आंसर स्क्रीन पे भी आ जाएगा। हमारा हृदय एक डेस के समान है, तो पंप, पंप के समान है। हमारे डेस निरंतर सांस लेने, तो यहाँ पे हो जाएगा फेफड़े। हमारे फेफड़े निरंतर सांस लेने और छोड़ने की क्रिया करते रहते हैं। हम अपनी डेस को अपनी इच्छा अनुसार, तो यहाँ पे हो जाएगा मांसपेशियों को, हम अपनी मांसपेशियों को अपनी इच्छा अनुसार फैला या सिकोड़ सकते हैं। हमें डेस व्यायाम करना चाहिए, हमें प्रतिदिन व्यायाम करना चाहिए। तो इस तरह से यहाँ पे हो जाएगा। और आगे यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ है, इसको मैच करने के लिए विलोम शब्दों का सही मिलान करो। तो यहाँ पे ये आसान सा है, आवश्यक का अनावश्यक हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको मैच कर लेते हैं, ये यहाँ आ गया आवश्यक का अनावश्यक। उसके बाद इच्छा, इच्छा के साथ क्या हो जाएगा, अनिच्छा दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, हाँ यहाँ पे देख रहे हैं इच्छा के साथ अनिच्छा, ये हो गया यहाँ पे। और समर्थ के साथ असमर्थ कहाँ दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है असमर्थ। पर्याप्त के साथ अपर्याप्त यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको यहाँ से मिला लेते हैं, ये यहाँ पे। और सशक्त के साथ अशक्त दिया हुआ है, तो इसको यहाँ से यहाँ मिलाते हैं, सशक्त के साथ अशक्त, ये हो गया। सुरक्षित के साथ असुरक्षित, यहाँ पे इसको यहाँ पे मिला लेते हैं, ये कंप्लीट हो गया। इस तरह से ये मैच कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में शुद्ध रूप में लिखो सामूहिक, ये सारे जो वर्ड्स लिखे हुए हैं ये सारे गलत हैं, तो ये सामूहिक इस प्रकार से आपको मैं स्क्रीन पे दे देता हूँ, ये सारे सही आंसर इसके आ जाएंगे। तो इस प्रकार से आप इसको सही करके लिख सकते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारा यह वीडियो हेल्पफुल होता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल में बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पर चलते हैं।